हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही एक अच्छा सा आइडियाज़ लेकर आई हूँ, जो हमारे पुराने नए पेटीकोट होते हैं, उसको हम ऐसे ही बेकार में फेंक देते हैं, कोई भी काम में नहीं लेते हैं। तो आज हम उससे बहुत ही अच्छे अच्छे डिज़ाइंस के, जैसे हम सोफ़ा कवर भी बना सकते हैं और अपने कपड़े रखने के लिए बास्केट वगैरह वैसे भी बना सकते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, बिना कटिंग के हम इसको बगैर कटिंग से हम इसको बनाएँगे हाथ से सिलाई करके। तो यहाँ से हमें क्या करना है, देखो फ्रेंड्स, एक साइड से हमें हाथ से इसको सीलेंगे। अगर सिलाई मशीन है तो आप इसको सिलाई मशीन से भी सील सकते हो। अगर हाथ से सिलना चाहते हो तो दोस्तों आप इसको सुई की सहायता से सीधी सिलाई करनी है। हमें इसको उल्टा कर लेंगे। जितना हमारा ऊपर की, जैसे हम ऊपर की साइड से अपना बांधते हैं पेटीकोट, वहाँ पे इसकी फिटिंग है, उसके हिसाब से हम नीचे की ओर फिटिंग लगा लेंगे, निशान लगा लेंगे। फिर वहाँ पे हम फिटिंग के हिसाब से इसके ऊपर सिलाई कर देंगे ताकि ये बिल्कुल चौरस बन जाए। यहाँ से हम देखते हैं ये 11 इंच पे है, तो 11 इंच पे ही हमें इसके ऊपर नीचे की ओर बीच के अंदर से पूरा हमें 11 इंच के अंदर हम इसको तैयार कर लेंगे और सिलाई से इसको हम यहाँ से हम देखो इस तरीके से 11 इंच पे निशान लगा लेंगे और जो एक्स्ट्रा हमारा है उसको हम अंदर की ओर फोल्ड कर देंगे सिलाई कर कर। अगर हाथ से आप सिलाई कर रहे हो तो इसको हाथ से भी बारीक बारीक सिलाई लगा सकते हो। तो इस तरीके से हमें क्या करना है, देखो फ्रेंड्स, यहाँ से हम जैसे हम निशान लगा रहे हैं वहीं से हम इसको सिलाई से कवर करेंगे। तो दोस्तों ये देखो इस तरीके से मैंने यहाँ पे ऊपर की साइड भी एक सिलाई लगा ली है और दोनों साइड में एक्स्ट्रा जो हमारा ये पेटीकोट था वो भी मैंने अंदर की ओर फोल्ड करते हुए इसको सील लिया है। अब फ्रेंड्स हम इसको सीधा कर लेते हैं। देखो ये मैंने इसको सीधा कर लिया है। अब हम इसके अंदर क्या डालेंगे, जैसे हमारे पास में कंबल पड़ा है या फिर तकिए वगैरह जो भी हमारे पास में पड़े हैं, एक्स्ट्रा पड़े हैं, काम में नहीं आ रहे हैं, तो उसको हम इसके अंदर डाल देंगे। तो जैसे हमारे पास में कंबल पड़े हैं, कंबल काफ़ी होते हैं, तो उसको हम इसके अंदर डाल देते हैं फोल्ड करके। जैसे हमारी इस कप जो हमने पेटीकोट की सिलाई की है उसके हिसाब से हम इसको फोल्ड कर लेंगे और इसके अंदर हम इसको डाल देंगे। तो इस तरीके से देखो फ्रेंड्स, मैंने इसको पूरे को डाल दिया है। एक साइड से तो हमारी सिलाई की की हुई थी और दूसरी साइड हम इसको अंदर की ओर फोल्ड करेंगे और सुई से जैसे हम अपने जैसे रज़ाई के अंदर हम धागे डालते हैं, फिर हम अंदर की ओर फोल्ड करके उसका एक साइड को उसको सिलाई से कवर करते हैं सुई से। इसी तरीके से हम इसको भी सुई की सहायता से इसको सील लेंगे इस तरीके से। तो ये देखो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने इसको सील लिया है। एक साइड से तो पहले सिला हुआ था, फिर मैंने एक साइड से और सील लिया। अब हमें क्या करना है, आपके पास में कोई भी जैसे टेबल बनानी है हमें, तो इसके ऊपर हम अपना टेबल के ऊपर जो कवर लगाते हैं वो इसके ऊपर हम कपड़े को लगा देंगे, या फिर कवर है तो वो लगा देंगे। इस तरीके से मेरे पास में ये कपड़ा पड़ा है, जैसे टेबल के ऊपर लगाते हैं वही है।
तो ये मैंने इसके ऊपर लगा दिया है। देखो फ्रेंड्स कितना अच्छा लग रहा है। अभी मेरे पास में थोड़ी सी जगह कम है तो ये पूरी दिखाई नहीं दे रही है। इसके ऊपर हम आसानी से जैसे हम चाय वगैरह पीते हैं या फिर नाश्ता वगैरह करते हैं तो इसके ऊपर आराम से हम अपना सामान रख सकते हैं, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती और हमारी डाइनिंग टेबल भी बन जाती है। अब हमारा नेक्स्ट आइडिया क्या है, देखो फ्रेंड्स दूसरी टिप्स आपको बता रही हूँ। ये मैंने दूसरा अपना पेटीकोट लिया है। अब हम इससे क्या करेंगे, देखो इस तरीके से हम इसको क्या करेंगे, ये हमारी बरा है जो कोई काम में नहीं आ रही है। इसके जो हमारे ऊपर पट्टी होती है इलास्टिक वाली, इसको हम निकाल लेंगे यहाँ से कट करके। ये ले लिया है मैंने। अब हम क्या करेंगे, सेफ्टी पिन के अंदर से इसको डालेंगे और इसके अंदर से हम निकालेंगे। जिस साइड से हम अपने पेटीकोट के अंदर नाड़ा डालते हैं उस साइड में हम पिन की सहायता से इसको डालेंगे और दूसरी साइड हम इसको निकाल लेंगे। ये मैंने निकाल ली है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स हम इसको टाइट इस तरीके से खींच के एक अच्छे से नोट लगा देंगे। जोर से हमें यहाँ पे एक नोट लगानी है, दो तीन नोट लगा देंगे ताकि बिल्कुल मजबूत हो जाए, लूज ना हो, बिल्कुल भी निकले ना। अब हम इसको अंदर की ओर जो एक्स्ट्रा हमारी डोरी बची है, इलास्टिक बचा, उसको हम अंदर ले लेंगे। आप यहाँ पे डोरी भी बांध सकते हो, बट मेरे पास में ऐसे ही बरा पड़ी थी, कोई काम में नहीं आ रही, तो उसका मैंने इलास्टिक भी काम में ले लिया। अब हम इसको थोड़ा सा फोल्ड करेंगे इसको। अब दोस्तों इसके अंदर हम ढेर सारे कपड़े रख सकते हैं। जैसे अभी हमारी सर्दी का मौसम गया है, सर्दी नहीं है, तो इसके अंदर हम अपने जैसे स्वेटर, शॉल, सॉक्स, काफ़ी आइटम बहुत सारे गर्मी के इसमें हम अपने वस्त्र रख सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने इसके अंदर ढेर सारे कपड़े हैं वो रख दिए हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे, ना मिट्टी के अंदर होंगे और हमारे अलमारी के अंदर भी जगह बच जाएगी। तो इस तरीके से हमने इसको अंदर रख दिए। अब यहाँ से हम इसको बांध देंगे खींच के। तो ये देखो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने इसको बांध दिया है, आपको दिखा देती हूँ। इस तरीके से अच्छे से खींच के इसको बांध दिया। अब इसको सीधा रख के देखो कितना सुंदर लग रहा है। ये देखो कितना ही अच्छा हमारा ये बनकर तैयार हो गया। इसको हम कहीं भी ऐसे इसको सीधा रखेंगे तो भी ये बिल्कुल भी जैसे रूम में पड़ा है तो भी ये अच्छा लगेगा, ऐसे नहीं लगेगा कि पता नहीं क्या पड़ा है। जैसे हमारे रूम की एक डेकोरेशन की तरह तैयार हो जाता है। देखो कितना अच्छा लगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें ज़रूर बताएं। बाय फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।